नमस्कार आज सरदपूर नीमा है 2020 और दिन शुक्रवार तो इसके लिए हम खीर बनाएंगे ये खीर बना के अरब चांद की रोष्टनी में रख दे जिससे कहा जाता है कि अम्रित की वर्षा होती है इसके लिए हमने दो के जी दूद लिया है इसको थोड़ा सा सुखा लिया है दूद को और इसमें दो तीन मुठा के आसपास हमने खीर का चावल लिया है और कुछ सूखे मेवे हमने लिया है इसको हम कूट के डालेंगे और काजू पदाम और किसमी से सब हम डालेंगे अब इ अब हम खीर को धीमे आज पर पकाएंगे दीरे धीरे खीर पके इसके लिए हम गैस को धीमा कर देते हैं बीच बीच में हम एक दो बार चेट कर लेंगे यह बिलकुल पक गया है थोड़ा सा पतला इसको थोड़ा और गाढ़ाम करेंगे आज से ही सरदरीतू का आगमन हो जाता है ऐसे तो दो दिन है पुरनीवा पर एक तीस तारीक को आठ बजे रात तक ही है और आठ बजे के बाद परती पदा पढ़ जाएगा इसलिए घीर रखने का जो है तो आच ही हम 30 अटूबर को ही रखेंगे इसमें हम छार्पुटी गोई लायची डाल देंगे जो हमने इसमें पूटकी रख रखा है पर चीनी खाते हो ताब चीनी डाल दें अगर चीनी नहीं खाते हो ताब बुड़ डाल दें अगर बुड़ भी नहीं खाते हो तो सूखा में वाज़ों हम डालेंगे उसी से मिठा पना जाएगा इसमें हम एक दो चमत चीनी डाल देते हैं मिठास के लिए अगर बिल्कुल बन के तयार है थोड़ा सा और दो तीन मिनट और लगेगा थोड़ा पतला है इसको हम गाड़ा कर लेते हैं और अगर आप मिट्टी के बरतन रखे वे ताप मिट्टी के बरतन में छट पे रखें और नहीं तो आपके पास अगर चांदी का कटोरी हो कटोरी है तो उसमें आप रखें और वो भी नहीं है तो बस आप पतीला को किसी चलनी या कोई मलमल कपड़ा से ढंक के अची तरह से कभर करके रखें कि कुछ कीड़े मकोड़े उसे हनी न पहुंचाएं और आप ऐसे जगह रखें जहां कि चंद्रमा की रोसनी आए उससे जो अमृत की वर्षा हो ऐसे जगह पे आप रखें और सुबह के आप दो से तीन बजे तक आप उठा के उसको ले हैं इसमें हम काजू डाल देते हैं और कटा हुआ बदाम डाल देते हैं और किसमिश डाल देंगे और एक दो बर चला देंगे आप खीर बना के पहले अपने इस्टेव के भोग लगा ले उनको अरपन कर ले उसके बाद आप उपर चांद की रोसनी में रखें और आज तो और महासन्योग है कि सुगरवार को पड़ा है लक्ष्मी माता का दीन है तो आपको सब चीज मिल जाएगा निरोग काया धन वैभाव हर चीज मिलेगा आपको आज 2020 बहुत ही खास सरतपूर निमा है तो इस दिन आप जरूर खीर बनाए और रखें उपर चांद की रोसनी में इसको आप उबरतन में रख लेते हैं गैस बंद कर देते हैं तो आप भी जरूर सरतपूर निमा को खीर बनाए धन्यवाद